कि शिक्रेट बताना चाहता है मेरा पक्का विश्वास हो गया है कि विपस्के लोगों को एक सिक्रेट बरदान मिला हुआ है सिक्रेट बरदान मिला हुआ है और बरदान ये कि ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बगाई ही होगा एक उदावन तो आप देखिये मौजूद है 20 साल हो गए क्या कुछ नहीं हुआ क्या कुछ नहीं किया गया लेकिन भला ही होता गया तो आपको बड़ा सिक्रेट बरदान है जी और मैं तीन उधारन से ये सिक्रेट बरदान को सिद्ध कर सकता हूँ जी आपको ध्यान होगा किन लोगों ने कहा था बैंकिंग सेक्टर के लिए बैंकिंग सेक्टर दूप जाएगा बैंकिंग सेक्टर तबाह हो जाएगा देश खतम हो जाएगा देश परबाद हो जाएगा नजाने क्या क्या कहा था और बड़े बड़े विद्वानों को विद्वेशों से ले आते थे उनसे कहलवाते थे ताकि उनकी बात कोई न माने तो जायद उनकी मान ले हमारे बैंकों की सहत को लेकर के भांती भांती की निराशा अफ़ा फ्लाने का काम इन्होंने पुर्जोष किया और जब इन्होंने बुरा चाहा बैंकों का तो हुआ क्या हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक्स नेट प्रफिट दो गुने से ज़्यादा हो गया इन लोगोंने फैन होन बैंकिंग गोटाले की बात इसके कारण देश को एन्पिये के गंबी संकेट में डुबो दिया था बीते दिनों की बात हो रही है लेकिन आज जो उन्होंने एन्पिये का अंबर लगा के गए थे उसको भी पार करकर के आँए नई ताकत के साथ निकल चुके और आज सुमें निर्वला जी ने विस्तार से बताया है कि कितना प्रॉफिट हुआ है दूसरा उदाहरन हमारे डिभेंस के हेलिकॉप्टर बना लिवाली सरकारी कंपनी एचे एल ये एचे एल को लेकर के कितनी भली बुरी बाते इन्हों ने करी थी क्या कुछ नहीं कहा गया थे एचे एल के लिए और इसका दुनिया पे बहुत मुक्षान करने वाली भांचा का प्रयोग किया गया था और एचे एल तबाह हो गया है एचे एल खतम हो गया है बारती डिफेंड अंडस्टी खतम हो चुकी है ऐसा नजाने क्या क्या कहा गया था है एचे एल के लिए इतना ही नहीं जैसे आज कल खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है मालू मैं ना खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है वैसा ही उस समय हे एल फैक्टरी के दरवाजे पर मजदिरों की सभा करके वीडियो सूट करवाया गया था और वहां के कामगारों को भड़काया गया था अब तुमारा कोई भविश नहीं है तुमारे बच्चे मरेंगे फ्यूके मरेंगे हेल डूब रहा है देश की इतनी महत्वपन इंस्टिटूट को आज एचल सभलता की नई बुलंदियों को छूरा है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर